नमस्कार दोस्तों स्वागते आप लोगों का 28 जुलाई 2024 को यानि आजी के दिन रैवार को भारतिय महिला क्रिकेट टीम और स्रिलंका महिला क्रिकेट टीम के बीच T20 उमन सेशा कब 2024 का फाइनल खेला गया भारत की अपतान हर्मन प्रिक कवरों ने टॉस दीतर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया भारत ये टीम की दोनों उपनर बल्लेबाजों ने शुरुआत ठीक ठाक की शेपाली वर्मा और स्मृती मंदना ने पावर प्ले के 6 ओवर में भारत का स्कोर 44 성ृवरों तक कौँचा दिया पर अची बात ये थी कि भारत ने पावर प्ले में कोई भी विकेट नहीं कोया था पर अगले ही ओवर में शेपाली वर्मा को कवीशा दिलहारी ने यल्बी डबलो आउट कर दिया इसके बाद अगले पांच ओवर में भारत ने उमाच शेतरी और हर्मन प्रीत कवर का विकेट को दिया स्मृती मंदना क्रीज पर चटान की तरह एक वर को संबाला हुआ था तेरवे ओवर के बाद भारत का स्कोर तीन विकेट खोकर 90 रन तक कहुंच चुका था इसके बाद स्मृती मंदना ने अपना टी टॉन्टी में 26 वा अरदशा तक पूरा कर लिया पांचवे नंबर पर बैटिंग करने आई जेमी मा रोडरिक्स आते ही चवके और चुको की बरसात करने लगी तो ऐसा लग रहा था भारत का स्कोर आसानी से 190 पार पहुंच जाएगा पर सत्तरवे ओवर में जेमी मा रोडरिक्स रनोट हो गई स्मृति मंदना ने 47 गेंदों पर 60 रन बनाया इस दवरान नोने 10 चोके भी लगाया स्रिलंका की ओर से गेंदबाजी में कविशा दिलहारी ने 4 ओर में 36 रन देकर 2 विकेट जटका भारत ने स्रिलंका के सामने 20 ओर में 6 विकेट खोकर 165 रनो का टारगेट शटकर दिया दूसरे इनिंग्स में बल्ले बाजी करने आए स्रिलंका के बल्ले बाजों को शुरूआत में ही भारत ने जटका दिया सिरलंका की ओर से विश्मी गुनरत ने और चमारी अटा पट्टू ने ओपनिंग किया विश्मी गुनरत ने दूसरे ओर में रन आउट हो गए भारत के होसले साथवे आसमान पर थे पर पूरे एशा कप में भेतरीन बल्ले बाजी कर रही चमारी अट्टा पट्टू ने भारत के इरादों पर पूरी तरह पानी फेर दिया चमारी अट्टा पट्टू ने 9 चोगे और 2 चक्तों की मदद से 43 गेंदों पर 61 रन बनाया कविशा दिलहारी ने 16 गेंदों पर 30 रन बनाया कविशा ने इस दवरान 2 चक्के और 1 चोगा लगाया इस मैच के दूसरे इनिंग्स में सिरलंका ने भले ही दूसरे ओवर में पहला विकेट खोया चमारी अट्टापट्टू और हर्शिता समर विक्रमा ने 90 रनों की पार्टनर्शिप की और इस मैच को स्रिलंका की ओर पूरी तरह मोड दिया इसके बाद हर्शिता और कविशा ने मोर्चा संभाला और सिरलंका को 8 गेंद रहते ही T20 उमंस एशा कप 2014 का खिताब जिता दिया इस मैच में हर्शिता समर विक्रमा को प्लेयर अब दी मैच अवर्ड से नवाजा गया और सिरलंका की कैप्टन चमारी अट्टा पट्टू को T20 उमंस एशा कप 2014 का प्लेयर अब दी सिरीज अवर्ड से सम्मानित किया गया उमंस एशा कप की शुरुआत 2004 में हुई थी तब से अब दद टोटल 9 बार उमंस एशा कप खेला गया है और नव बार टीम इंडिया ने फाइनल खेला है भारत ने 6 बार सिरलंका के खिलाब एशा कप का फाइनल खेला है जिसमें 5 बार भारत ने सिरलंका को धूल चटाया है पर इस बार किस्मत एशा कप के ओर थी और साथ बार टीम इंडिया ने ये शर्ट अपका खिताब जीता है